नमस्कार दोस्तों, मैं हूं HRISHABH SAXENA और आप देख रहे हैं Kanv Kanv news. AKHILESH YADAV का एक नया अवतार चंद दिनों पहले BARABANKI में देखा गया था, जहां वह भुट्टा खरीदने लगे थे और चुपके से सरकार पर तंज कस दिए थे। लेकिन एक और उनका अवतार आजकल बहुत ज्यादा वायरल हो रहा है। जी हां, जिसमें वह एक नेता ही नहीं बल्कि एक प्रबल पत्रकार बन चुके हैं और उन्होंने अपना खुद का न्यूज बुलेटिन भी निकाल दिया, जिसके बाद खबरें यह भी हैं कि AKHILESH YADAV एक न्यूज एंकर के तौर पर भी काम करने वाले हैं। परेशान न होइए, हम आपको बताएंगे क्या है पूरा माजरा। उससे पहले देखिए AKHILESH YADAV का ट्वीट। AKHILESH YADAV ने ट्वीट करके सरकार पर तंज कस्ते हुए कहा है कि जिस तरह से आपराधिक घटनाएं प्रदेश में बढ़ रही हैं, उस तरीके से दैनिक रूप में हमें एक ट्वीट करने की आवश्यकता पड़ेगी। दरअसल AKHILESH YADAV ने उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था को लेकर बीजेपी सरकार पर तंज कसा है। उन्होंने ट्वीट करके कहा है कि अगर उत्तर प्रदेश में आपराधिक घटनाओं का स्तर इसी तरह बढ़ता रहा तो सरकार को उसका बुलेटिन कुछ इस तरह छापना होगा। ट्वीट में उन्होंने 5 खबरों की हेडलाइन भी लिखी। उन्होंने लिखा, सुल्तानपुर में 16 लाख की लूट, मेरठ में शराब का ठेका लूटा व किन्नरों को पुलिस ने पीटा, बरेली में महिला होमगार्ड को जिंदा जलाया और भाजपा सांसद ने सिपाही को थप्पड़ मारा। AKHILESH YADAV का ट्वीट तब आया है जब इन दिनों प्रदेश में आपराधिक घटनाओं में वृद्धि हुई है। हालांकि AKHILESH YADAV ने सोमवार की सभी घटनाओं का जिक्र किया, लेकिन वास्तव में जिस तरह से प्रदेश में आपराधिक घटनाओं का स्तर बढ़ रहा है, उससे यह तो साफ है कि उत्तर प्रदेश में जंगल राज हो चुका है। लेकिन अब सवाल यह है कि सरकार इस दिशा में क्या कर रही है और प्रशासन इतना लापरवाह क्यों? यह सीधा सवाल है सत्ता में काबिज उन नेताओं के लिए और प्रशासन में संभाल रहे उन सभी अधिकारियों के लिए कि अगर इसी तरह से आपराधिक घटनाएं बढ़ती रहेंगी तो शायद प्रदेश में जंगल राज काबिज रहेगा। बाकी खबरों के अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए Kanv Kanv news. चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और देखते रहिए Kanv Kanv news. हर खबर पर नजर आपकी।